आज हम पढ़ेंगे स्वर और वेंजन के बारे मां आलू स्वर और वेंजन के बारे मां तुम क्या जानते हो बताओ मास्टर साब जो मुझे बाहर आता है उसे स्वर कहते हैं साबास और वेंजन किसे कहते हैं मास्टर साप जो मूह के अंदर जाता है उसे वेंजन कहते हैं जैसे पानी पूरी अगला गयो का आलू क्या उल्टरशी तर जवाब दे रहे हो मास्टर साप सही तर जवाब दे रहे हैं कल आपी तो गड़िदवाली मारश चनी ते कह रही थे कि अपने हाथ के स्वादिस्ट वेंजन का भी हमें भी खलाए दो आलू तुम बहुत सेतान हो गयो कल अपने ममी और पापा को इस्कूल में लेकर आना अन्यता इस्कूल में आने की जरूत नहीं है ठीक है मास्टर साथ आगया मेरे राजे बेटा मैं तेरा ही इंत्यार कर रही थी जा दादी और पापा क्या काना फूसी कर रहा है सुनकर आजा ममी मेरी बात तो सुन लो तेरी बात मैं सुनूंगी पहले मेरा काम कर जा ठीक है ममी ममी अमरे पेट में बहुत दल्द हो रहा है कोई देशी नुसका हो तह बताये दू बेटा बजार ज से अजुमान लेआओ उका पानी उबाल के पिर लेओ तक ठीक हो जाओगे ठीक है मम्मी पापा पापा कहां जा रहे हूं दीक है मब मंमी को बता क्या आता हूं जा मम्मी का चमचाग पंक पंक मम्स आपके लिए बुरी खबर लाया हूं क्या खबर लाया जल्दी बता मम्मी मम्मी पापा के पेट मदर्द दे रहा है और दादी बता रही थी कि आज बाइन पीलो तो सही है जाओगे आपके लिए खबर लेती है अच्छे से आगे पापा अजबाइन ले आई मम्मी बुला रहे थी आपको जाए रहा है बाइया खाए ना तो का करें तुम्हें हमें गुमावे कूँ शॉपिंग करावे कूँ खचु खावावे कूँ पैसा तो अतना है और फालतू खर्चा वाइन का तुम्हा फूपा देखे गया है वाइन कौन लाया वाइन अच्छा बड़े सरीब बन नयों आज तुम पी के दिखाओ वाइन मैंने भी इस्टिल को बेलन मगा रखो एक मारूंगी सिर पर तो तुम्हां सिर कहीं होगो और धड़ कहीं और अरे भाइन हमने करो का झाल